Hello friends, welcome back to the channel. मैं हूँ सीमा और आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स, और आशा करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे हो। इस आशा के साथ अपनी वीडियो शुरू करती हूँ फ्रेंड्स। तो मैं आज बात करूँगी ये जो nag champa देख रहे हो इसके बारे में फ्रेंड्स। ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, खूबसूरत फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है, जो कि समर का एक बहुत ही अच्छी प्लांट है। पूरी समर ही आपके गार्डन को एकदम फूलों से भरा रहेगा और ये वाइट कलर की फ्लावर होती है। ये nag champa है और इसके लीव्स आप देख सकते हो फ्रेंड्स। तो इसको मैंने ख़रीदा था नर्सरी से, लगभग फिफ्टी रुपीज़ में मैंने इसको छोटा सा प्लांट ख़रीदा था और इसको लगाए हुए लगभग छः सात महीना हो गए। अभी देख सकते हो ये कितना बड़ा हो गया है और ये पॉट पे लगाया हुआ है। ये लगभग पंद्रह इंच का पॉट पे लगाया हुआ है। तो इस प्लांट की केयर आप कैसे करोगे इसके बारे में मैं आज बात करूँगी फ्रेंड्स कि आपकी जो प्लांट है उसे भर भर के कलियाँ आए, भर भर के फ्लावरिंग हो। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से, सभी व्यूअर्स से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक बहुत जल्दी पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, ये समर की प्लांट है तो ऑब्वियसली इस पर जो जो सनलाइट है वो उसकी रिक्वायरमेंट थोड़ी सी ज़्यादा होगी। मैंने इसको जहाँ ये ग्राउंड पे ही रखा हुआ है, अभी मैंने छत से बहुत सारी प्लांट नीचे शिफ्ट कर ली है क्योंकि बहुत ज़्यादा इस बार धूप है, फोर्टी डिग्री की लगभग रहती है, तो बहुत ज़्यादा धूप है जो कि प्लांट्स जलने लगती है। और ग्रीन नेट भी मेरी थोड़ी सी ख़राब हो गई है, तो ज़्यादातर प्लांट मैं नीचे ग्राउंड पे लेके आई हूँ। तो फ्रेंड्स, इसको धूप बहुत पसंद है, तो लगभग चार पाँच घंटे की डायरेक्ट सनलाइट जहाँ पड़ती हो आप इसको वहाँ रखो तो आपकी प्लांट अच्छी चलती है। और इसको जो लगाने के वक्त ही आप जब इसको इस प्लांट को लगाओगे, थोड़ा सा बड़ा होता है प्लांट, तो कोशिश करना इसकी जब पॉट आप लोगे, ये सीमेंट की पॉट है, तो आप कोशिश करना कि आपकी जो पॉट है वो थोड़ा सा बड़ा हो, ताकि बड़ा पॉट में ये प्लांट अपने आप को ग्रो बहुत अच्छी तरीके से करती है। तो इस प्लांट की जब पॉट लो, पॉट ज़रूर से ही इसकी जो होल है वो अच्छी होल होना चाहिए, ताकि इसकी जो जो रूट होती है, रूट पे बहुत ज़्यादा पानी ना जमने पाए। और होल होने से क्या होता है, जो ड्रेनेज होल होती है उससे आपकी जो प्लांट पे आप पानी दोगे वो अच्छी तरीके से ड्रेन आउट होती है। तो इसलिए जब भी पॉट लोगे बड़ा पॉट लेना। दूसरी बात है इसके होल होना चाहिए, ड्रेनेज होल अच्छी होना चाहिए। और फिर फ्रेंड्स, सनलाइट तो मैंने बोल दी, इसकी चार पाँच घंटे की धूप बहुत पसंद है, तो धूप भी, धूप की तरफ भी आप ध्यान देना। और अभी आती हूँ इसकी सॉइल पे, ठीक है। तो ये इस प्लांट को अच्छी रिच सॉइल चाहिए, क्योंकि फ्लावरिंग करने वाला मेरे ख्याल से जो भी प्लांट है सभी प्लांट के लिए आपकी जो सॉइल है वो अच्छी सॉइल अगर हो तो आपकी प्लांट में फ्लावरिंग अच्छी होती है। तो मैं जैसे सभी प्लांट के लिए जब ले, लेती हूँ forty percent gardening soil, forty percent गोबर खाद ही मैं ज़्यादातर यूज़ करती हूँ, या फिर वर्मी कंपोस्ट यूज़ करती हूँ, या फिर किचन कंपोस्ट यूज़ करती हूँ। तो इन तीनों में से आप एक इस यूज़ कर सकते हो, forty percent gardening soil, forty percent vermi compost, गोबर खाद या फिर किचन कंपोस्ट। उसके बाद आप थोड़ा सा बालू मिट्टी मिला के एक अच्छी सॉइल मिक्स रेडी कर लो, उसके बाद आप इस प्लांट को लगा दो।
ये प्लांट की जो कटिंग है वो भी कटिंग से अच्छे तरीके से ग्रो होती है। तो इसकी कटिंग ही आ, कटिंग आप लगा सकते हो। मैंने इसको नर्सरी से एकदम डायरेक्ट प्लांट ही लेके आई थी, तो आप कटिंग भी लगा सकती हो। और अभी बेस्ट टाइम है इस प्लांट के इसको ग्रो करने का। बारिश में भी आप लगा सकते हो। आप जब भी इसको लगाओ अच्छे तरीके से ग्रो हो जाती है, ठीक है। तो इस प्लांट को आप इस तरीके से मिट्टी मैंने बोल दी है, सनलाइट भी बोल दी है, पॉट भी बोल दी है। अब आती हूँ इस प्लांट की जो खाद है। जब भी कोई भी प्लांट फ्लावरिंग करती है तो उस प्लांट को खाद की तो ज़रूरत होती है। आप जितना भी अच्छी सॉइल में लगाओ, लेकिन जब इससे फ्लावरिंग होती है तो आपकी प्लांट जो है उसको उसको थोड़ा सा न्यूट्रिशन चाहिए ओवर, और जो अलग से थोड़ा सा न्यूट्रिशन देना पड़ता है ताकि आपकी प्लांट पे बहुत अच्छी जो फ्लावरिंग है वो चले और आपकी प्लांट की जो हेल्थ है वो अच्छी रहे। क्योंकि मैंने देखा है जितनी भी हेल्दी प्लांट है, प्लांट अगर हेल्दी हो तो प्लांट पे जितनी भी इंसेक्ट अटैक है वो थोड़ा सा कम होती है, प्लांट अपने आप को सर्वाइव कर लेती है। तो इसलिए इस बात का भी ध्यान रखना कि आपकी प्लांट हेल्दी हो, ठीक है। हेल्दी रहने के लिए आपकी प्लांट पे क्या होता है, आप ऊपर से थोड़ा सा खाद देना पड़ता है। जैसे अभी मैंने इसको लगाया है तो मिट्टी मैंने चेंज नहीं किया है, तो इस पर मैं लिक्विड खाद का ही इस्तेमाल अभी कर रही हूँ। और लिक्विड खाद में मैं देती हूँ आप जो ऑरेंज पील की जो लिक्विड होती है, ऑरेंज पील को लगभग सात आठ दिन के लिए आप भिगो के रख दो। उसके बाद जब ये पूरी तरह से डाइल्यूट हो जाए, उस पानी को आप अपनी प्लांट पे, सिर्फ इस पे नहीं सभी प्लांट पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। एज ए पेस्टिसाइड भी आप इस पर स्प्रे कर सकते हो, तो आपकी प्लांट पे पेस्ट नहीं लगेंगे, कोई भी इंसेक्ट का अटैक नहीं होगा। तो एक नेचुरल पेस्टिसाइड भी है, नेचुरल फर्टिलाइज़र भी है। ये एक बहुत ही अच्छी लिक्विड फर्टिलाइज़र है। और दूसरी है, आप इस पर जो खली होती है मस्टर्ड खली, उसको, उसकी पानी को भी आप भिगोगे इस पर दे सकते हो। आप इस पर बनाना पील को भिगो के जो पानी बनेगा, जो लिक्विड बनेगा, उसको भी आप दे सकते हो। और अभी तो बहुत ज़्यादा गर्मी है, तो अभी आप इस पर जो गोबर की जो कंडे होते हैं उसको भिगो के उस पानी को आप अगर दो, चाय की तरह एक कलर होगी, इसकी वीडियो भी मैंने डाल चुकी हूँ, बहुत पहले ही डाला था, तो उस लिक्विड को भी आप अपने प्लांट पे दे सकते हो। तो आपके प्लांट की जो ठंडक है, जो रूट की रूट में जो एक गर्म हो जाती है वो थोड़ा सा ठंड रहती है, मिट्टी थोड़ा सा ठंड रहती है, तो इस तरीके से आपकी प्लांट अच्छी रहती है। तो आप इसको इस तरीके से फर्टिलाइज़ कर सकते हो। आती है उसकी प्रूनिंग पर फ्रेंड, अगर आप इस प्लांट को प्रूनिंग कर दोगे, जैसे कि इस देखो बंच में इसमें फ्लावरिंग हो रही है, ठीक है, इस पूरी फ्लावर खिलने के बाद अब इसको यहाँ से ये स्टिक की तरह आई है और फिर इस पर कली आई हुई है, तो आप क्या करोगे, इसकी जो स्टिक है इसको ही यहाँ से कट कर दो। यहाँ से कट करने से क्या होता है, फिर से न्यू न्यू स्टेम निकल आएगी। और जितनी ज़्यादा न्यू स्टेम निकलेगी, आपको पता है जितनी ज़्यादा न्यू स्टेम आएगी उतनी ज़्यादा आपकी जो प्लांट पे फ्लावरिंग करने की चांसेस बहुत ज़्यादा रहती है। तो इसलिए इसी प्रूनिंग की तरफ भी ध्यान देना। ये स्टिक जब ख़त्म हो जाए तो आप इसको यहाँ से कट कर दो, तो प्लांट पे न्यू स्टेम आएगी और ज़्यादा फ्लावरिंग होगी।
इस तरीके से आप अपने प्लांट की देखभाल कर सकते हो। और फिर फ्रेंड आती हूँ इसकी पेस्ट के ऊपर। मैंने बोला है कि ऑरेंज पील के भिगो कर भी उसकी ये भी बहुत अच्छी नेचुरल पेस्टिसाइड होती है, तो उसको भी आप दे सकते हो। अगर आप आप ये नहीं दे सकते हो तो आप नीम ऑयल का इस्तेमाल ज़रूर से ही कर सकते हो। पेस्टिस इस पर जो पेस्ट है मैंने नहीं देखा क्योंकि मैं तो हमेशा ही इस पर स्प्रे करती रहती हूँ, लेकिन आपकी प्लांट पे अगर पेस्ट आए, मेरे बहुत सारे फ्रेंड हैं जिनकी प्लांट पे मिलीबग का अटैक होती है, तो मिलीबग अगर आए तो आप नीम ऑयल का ज़रूर से इस्तेमाल करना। इस्तेमाल नीम ऑयल का बहुत ही अच्छा होता है। और इस पर शावरिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि फ्रेंड्स अभी तो बारिश भी नहीं हो रही और इतनी ज़्यादा धूप है कि प्लांट थोड़ी जलने लगती है। मैं लगभग मेरी सभी प्लांटों को ऊपर से शावरिंग कर देती हूँ ताकि जो प्लांट है वो एकदम धुल जाए। और देखो मैंने नीचे इसको नीचे शिफ्ट कर दिया है बहुत सारे प्लांट को। इस तरीके से मैं अपनी प्लांट की देखभाल करती हूँ और बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग भी हो रही है। तो फ्रेंड्स आशा करती हूँ मेरी ये वीडियो आपको पसंद आए। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे और अच्छा लगे एक लाइक देना और पॉसिबल हो तो शेयर करना। अभी वीडियो को ख़त्म करती हूँ। कोई भी क्वेश्चन अगर आप पूछना चाहते हो तो मेरे कमेंट बॉक्स पे जाके पूछ सकते हो। मेरी वीडियोस को देखने के लिए आप सभी दोस्तों का, सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छे रहिए, खुश रहिए, चारों तरफ ग्रीन बनाइए और अच्छे रहिए। Thank you.